है वह आपको बतानी सकता कितना सुकद अनुबहव है जो कोई चीज हम उगा कर अपने आप उसको हारवेस्ट कर के और उसको लिस और सब्जी बनाते हैं तो उसका जो आननद है वह अलगी होता है जो जो ये करते हैं अपने टेरिस पर या अपने खेत मर उनको ये आनंद जो है वो जो मैं बता रहा हूँ आज उसका पता लग रहा हूँगा कि हाँ ये कैसा नमस्कार दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल जैविक वाटिका में और आज का जो वीडियो है हमारा वो हमारी जो पिछले एक महीने की मेनच चल ली थी उसके रिजल्ट को दिखाने का है कि हमने जो पिछले एक महीने में अपना कीचन गार्डन तियार किया था और उसमें जो सबजिया उगाई थी हमने उनकी अपडेट का वीडियो है ये क्या क्या हमने लगा हुआ था वो सारा मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया हुआ है अब वो कि उसमें ग्रोथ कितनी हो गई है कि उन सब को दिखाने के लिए वीडियो बना रहे हैं माझ कि सबसे पहले नंबर पर आप देखिए यह पालक की ग्रोथ आप देख रहे हैं यह और सर्दियो का मोसम जैसे चल रहा है और आगे और आने वाला है इसमें सबसे ज़्यादा जो सबजी बनाते हैं वो होती है साग और मक्य की रोटी साग में दो तिन तरह का साग हो जाता है जैसे पालक का हो गया सरसो का हो गया मूली के पत्ते भी डाल लेते हैं कापी पॉस हेल्दी प्लांट्स हैं सारे ही पालक के और कलर इनका कितना बढ़िया है और साथ में यह देखिए कि यह लाल वाली चुलाई है रेड वाली और एक बार हम इसको हार्वेस्ट भी कर चुके हैं अभी दो-तिन दिन पहले ही किया था मैंने एक छोटी इसी वीडियो इसकी डाली थी पहले भी और अब इसकी ग्रोथ दोबारा से फिर चल पड़ी है और जो नीचे छोटे-छोटे से प्लांट नीचे दब गए थे वह फिर दोबारा आप ग्रोथ शुरू हो जाएगी उनकी इसके बाद है मेथी हमारी मेथी आप देखिए कितनी अच्छी घनी हो गई है और ग्रोथ भी इसकी काफी अच्छी है लगबग टीन चार इंच के इसके जो ग्रोथ है वह हो चुकी है और अभी पांच साथ दिन में यह हार्वेस्ट करने के लिए बिलकुल रेडी हो जाए मेथी है इसके बाद यह हमारी सरसो है मैं बात कर रहा था भी पालक की इसके बाद देकिन सरसो भी काफी बड़ी-बड़ी हो गिए अलाकि एक उस थोड़े लेट हमने इसको लगाया था लेकिन इसकी ग्रोथ काफी अच्छी हो गई है और नीचे का जो पूरा सेक्षन अमन कुछ पूदे ब्रोग लिए इनकी भी ग्रोथ आप देखिए इनकी हमने पहले स्टेडलिंग रोग किती उसके बाद इसको लगाया हुआ है और इनकी ग्रोथ काफ Mr. Kaggi यह देखिए इसके बाद ये देखिए ये चना है अभी जो बात कर रहेते हैं कि पालक के साख की उसमें चना भी एक एहम रोल निबाता है और इसको हम एक बार हारवेस्ट कर चुके हैं काफी बड़ा-बड़ा हो गया था ये ये देखिए ये दोबारा से फिर इसकी ग्रोथ नई निकल आ टोमाटर है टोमाटो वह हमने सेडलिंग से ग्रोव करके लगाए थे और इनकी ग्रोथ देखिए आप कितने अच्छे चल रहे हैं ये और प्लांट्स भी काफी हैल्दी है और नईनी ब्रांचे इनमें आ रही हैं कुछी दिनों में इन पर भी फ्लावरिंग होगी और अच्छे अच्छे टमाटर इन पर लगने सुरू हो जाएंगे इधर उपर हमने लगाया हुआ है बीट रूट बीट रूट की ग्रोथ आप देखेंगे यह देखिए कितनी हेल्दी प्लांट यह हमारे लग रहे हैं और यह देखिए सारे के सारी और यह देखिए बेट रूट भी काफी अच्छी ग्रोव कर रही है और लगबग हो गए होंगे अभी पंदरा से बीच दिन होंगे उसके बाद का रिजल्ट है यह देखिए साथ में जो सेव चना होता है उसके भी हमने कुछ प्लांट लगाए हुए है यह देखिए यह सेव चना है और सेव चना की ग्रोथ भी काफी अच्छी है और प्लांट काफी हेल्दी है यह सारे के सारे जो हमने लगाए हुए जितनी भी अपनी सब्जी आ हैं पूरी तरह से और्गैनिक हैं किसी तरह कोई पेस्टी साइड हमने नहीं डाला हुआ इन में केवल नॉर्मल गोबर की ख हम इनमें अभी थोड़ा सा फटिलाइजर कुछ दिन के बाद देना सुरू करेंगे लिक्विड फटिलाइजर देंगे उसके बारे में आपको आगे बताएंगे फिलाल इनकी ग्रोथ देखिए आप कितनी अच्छी है और इधर साथ में आप देखिए यह कुछ मटर के प् प्लांस पर और इसकी बाड़ करने के लिए क्योंकि इसकी बेलनुमा चलती है तो हमने यह स्टिक इनको सारा दिया हुआ है उसके सारी यह आगे ग्रोथ करेंगी कि यह देखिए तो इस तरह से इनकी ग्रोथ कापी बेतर है और अच्छा लग रहा है मुझे इदर दोस्तों यह दो प्लांट ब्रोकली के हैं यह कुछ फुड़ा सा पहले लगाए थे हमने इनकी जो सेप्लिंग है वह लेकर आया थे में मार्किट से और इनकी ग्रोथ भी आप देखिए काफी बड़े-बड़े हो गए हैं दोनों प्लांट यह देखिए अब उसके बाद इदर आते हैं हम इदर एकदम कितना घना यह हो गया इदर पूरा और यह जो पूरा का पूरा मेरा कैरेट है इसमें मूली है सलजम है और गाजर भी लगाई थी हमने बीच में दो लाइन हमने सोचा था कि दो दो लाइन करके लगाते हैं लेकिन जो गाजर है वो नीचे दब गई है और मूली जो है यह देखिए यह गाजर का भी प्लांट है मूली की ग्रोथ इतनी अच्छी हुई कि गाजर जो है उसके बीच में नीचे रह गई है और उसकी ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं हो पाई है तो मैं अब यह सोच रहा हूँ कि इनको यह देखिए मूली है अब इनको मैं थोड़ा सा सेपरेट करूँ इसमें से कुछ जो प्लांट है मूली के वो अलग कर देता हूँ इनको थोड़ा घंए से हलके हो जाएंगे और उसके बाद जो हमारे अंदर इसमें गाजर के मूली थी और इधर मैंने यह लगाई विए सल्जम कि आज ही हमने जो सल्जम के पत्ते हैं वो इन में से अटा दिये हैं क्योंकि इसमें भी उसी तरह से पूरा घंणा हो गया था और नीचे हवा तक नहीं लग पारी ती तो इस वेज़े से इसमें हमने अलका अलका इनको कर दिया है और यह प्लांट आप देखिए यह गाजार हमारे इसमें कुछ 10-15 बचे वें अभी काफी अच्छीन की ग्रोथ चल लिए और यह सल्जम है देखिए सल्जम की भी ग्रोथ इतनी खुसी हो रही है आज मुझे आपको दिखाते वे बताते वे कि हमने जो एक मैंनत की थी और उस मैंनत का यह फल है और फल बहुती मीठा है स्वाजिस्ट है केमिकल फ्री है किसी तरह का कोई केमिकल इसमें नहीं डला हुआ है और इसका जो अनुबव में वो आपको ब में बस्टी साइड और गंवन टर्व buds करके और उसको जो सबजी बनाते हैं तो उसका जो आनंद है वो अलगी होता है जो जो ये करते हैं अपने टैरस पर है अपने खेट मर पर उनको ये आनंद जो है वो जो मैं बता रहा हूँ आज उसका पता लग रहा हुगा कि हाँ ये कैसा आनंद होता है कैसा नुबह होता है क्योंकि आज कल मार्किट में जितनी भी सब्जिया आती हैं उनमें पेस्टिसाइड का इस्तेमाल बहुत जादा होता है और मार्किट में जो भी सब्जिया लेकर आते हैं या उगाते हैं उनको इतना किसी का नहीं होता है कि किसी को इससे खत्रा भी होगा या कोई बिमारियां भी होगी उनको केवल अपना बिजनिस करना होता है और उसी बिजनिस के चलते उसमें बरपूर कैमिकल्स पेस्टिसाइड्स यह सारे यूज किये जाते हैं और उसके बाद वो ग्रो करके मार्किट में बेचा जाता है क्योंकि बिना कैमिकल्स के खेती करना इतना आसान नहीं है इतना हम बोल देते हैं बहुत जादे मेनत लगती है और बहुत ही जादा केर की विजरूत पड़ती है जब हम कैमिकल्स का प्रियोग आजकल नहीं करते हैं क्योंकि आजकल का जद दोर है वो बदल चुका है पहले वाला दोर नहीं है कि हमने मिट्टी में कुछ नहीं डाला और कोई फर्टिलाजर न जलते ही यह काम सारा करना पड़ता है कि कैमिकल्स का छिड़का हो गया यह सब आगे जो हमारा धनिया है वो आप देखिए धनिये की जो ग्रोथ है वो कितनी अच्छी है और बहुत ही अच्छा इसका कलर भी है यह देखिए बड़ाई अच्छा दिख रहा है इधर हमने और कुछ वाइट वाली जो मूली है वो लगाई वी है और इधर हमने पहले थोड़ा अलग अलग करके लगाई थी तो इधर बिल्कुल सही है यह और इनके बीच में जो गैप है वो भी ठीक बना हुआ है इधर एक पेड़ हमा ग्रोध भी है तो कि इसकी भी ग्रोध काफी अच्छी ganhar अधर हमारे पास एक पैड़ मिर्च का हैं और इस पर पूरे साल भर मिर्च लगी रहती हैं पिछले 2 साल से हमने मार्किट से कोई भी मिर्च खरीद ही नहीं है केवल यह एक दो पेड़ी है जिन से हमारे पूरे कीचन का जितना भी मिर्च की जरुरत है वो पूरी होती रहती है और यह मेर्च भी काफी टेस्टी वाली मिर्च है इनका जो टेस्ट है वो काफी अच्छा है साइज इनका थोड़ा चोटा होता यह देखिए कुछ पक भी गई है इसमें लेकिन का टेस्ट बहुत अच्छा होता है यह इस पर भी काफी मिर्च आए भी हैं तो यह मेरा अपडेट वीडियो था और आगे भी हम आपको ऐसी अपडेट देते रहेंगे अपने कीचन गार्डन के बारे में यह देखिए तो आप कमेंट करके बताएं कि आपको एप वीडियो कैसा लगा और वीडियो को सेर एक बार जरूर करें अपने दोस्तों के साथ क्योंकि इससे हमारा जो मनोबल है काम करने का आपको दिखाने का मेनत करने का वो और बढ़ता रहता है और अच्छी तरह से हम अच्छे कुछ बेनेफिट जरूर होगा आप भी थोड़े वोते मोटिवेट जरूर होंगे और इस तरह से अपनी टैरेस पर हलका से ही सही थोड़े थोड़े से ही सही कुछ ना कुछ और्गैनिक ग्रो करना शुरू करेंगे तो उमीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आए है तो फिर नोटिफिकेशन का जो आइकन है उसको बैल को जरूर दबादे ताकि जो नहीं नहीं वीडियो हम लाते हैं अपने चैनल पर वह आपको उनके नोटिफिकेशन टाइम टाइम से मिलते रहें तो इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार